Hello everyone and welcome back to my channel. तो स्टूडेंट्स, आज हम करेंगे हमारा क्लास नाइन का पोएम जिसका नाम है Green snake. Green snake का मतलब होता है कि हरे रंग का सांप। इसको लिखा था बी आर लक्ष्मण राव ने, फिर इसे ट्रांसलेट किया गया किसमें, इंग्लिश में, ठीक है। और किसने किया, ए के रामानुजन ने। तो यहाँ पे पहले मैं वर्ड मीनिंग बताऊंगी आप लोगों को, उसके बाद फिर लाइन बाय लाइन क्या करूँगी, एक्सप्लेन करूँगी, ठीक है। तो चलिए, यहाँ पे है कि the day before yesterday. The day before yesterday का मतलब होता है कि बीता हुआ जो परसों, परसों है उसे कहते हैं। एक होता है कि आने वाला परसों उसे कहते हैं, और एक होता है कि बीता हुआ, येस्टरडे का है ना, डे बिफोर येस्टरडे का मतलब होता है कि बीता हुआ जो परसों था उसके बात हो रही है, ठीक है। उसके बाद है यहाँ पे, अ, slab of stone. Slab of stone का मतलब होता है कि पत्थर के जो चौरास होते हैं उसे कहते हैं। क्रैक, क्रैक का मतलब हो गया कि दरार। उसके बाद यहाँ पे, अ, आइज ग्लिटरिंग। आइज ग्लिटरिंग का मतलब होता है कि चमकती हुई आंखें। फोर्क टंग, इसका मतलब होता है कि, अ, दो हिस्से वाले जो, अ, जीभ होते हैं ना उसे कहते हैं। उसके बाद है लिकिंग। लिकिंग का मतलब होता है कि चाटते हुए। अ, फ्रॉक स्वेलिंग his बेली। अब बेली का मतलब होता है आप लोगों को बहुत अच्छे से पता है। स्वेलिंग का मतलब हो गया कि सूजन, फूला हुआ, ठीक है। और फ्रॉक तो मतलब आप लोगों को पता है कि मेंढक। उसके बाद फिर क्या है, ले। ले का मतलब होता है लेटा हुआ, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम लोग। यहाँ पे क्या है कि, कि early morning the day, early morning the day before yesterday, मतलब कि परसों सुबह की बात है। Under a slab of stone in a crack eyes glittering. तो परसों सुबह की बात है कि मैं क्या देखता हूँ कि एक हरे रंग का सांप है जो पत्थर के चौराह के अंदर है, ठीक है, जिसके बीच में क्या है, दरार है, और उसी दरार से उसकी चमकती हुई आंखें दिखाई देती है, ठीक है। उसके बाद फिर क्या दिखाई दे रही है, fork tongue licking and flashing. और फिर क्या दिखता है कि वो जो सांप है, सांप है ना, वो कौन से कलर का है, ग्रीन कलर का सांप है, और वो उसकी जो आंखें हैं वो बहुत ज़्यादा चमक रही है, और उसकी जो टंग है वो क्या है, एकदम दो हिस्सों में। अब तो पता है कि सांप की टंग कैसे होते हैं, दो हिस्से में होते हैं, ठीक है। उसके बाद है a frog swelling his belly. कहते हैं कि मैंने जब उस स्नेक को देखा तो क्या देखा कि उसका जो बेली था ना वो क्या था, स्वेलिंग किया हुआ था, ठीक है। बेली के साइड में क्या था, सूजन था, मतलब एक फूला हुआ था। ऐसा लग रहा था कि उसने अभी अभी फ्रॉक का शिकार किया, ऐसा लग रहा था कि उसने अपने पेट में क्या खाया, किस चीज़ का भोजन किया, मेंढक का, ठीक है। और वो मेंढक उसके बेली में जाकर क्या हो गया है, मतलब, अ, स्वेलिंग की तरह शो कर रहा है, ठीक है। तो उस हिसाब से हमें लगता है, मुझे लग रहा है कि उसने क्या किया, अभी अभी जस्ट तुरंत रिसेंटली उसने क्या किया, एक मेंढक को खाया, ठीक है। ही ले there quietly, और वो एकदम आराम से चुपचाप क्या है उसी जगह पे लेटा हुआ है।
A baby snake two hands long, और वो क्या था, वो जो सांप था वो एकदम ऐसा लग रहा था कि कोई सांप, मतलब सांप का बच्चा है। उसकी साइज कितनी है, two hands long. Two hands long का मतलब होता है कि हमारे जो हाथ है उसे अगर दोनों हाथ को मिलाया जाए तो कितना लंबा होगा, उतनी ही साइज का उसका क्या था, वो स्नेक था, ठीक है। एक ग्रीन कलर, अब कौन से कलर का स्नेक है, ग्रीन कलर का, ठीक है। हालाँकि यहाँ पे अभी बताया गया है कि ग्रीन स्नेक, लेकिन मैं पहले से आप लोगों को बता रही हूँ कि हरे रंग का सांप है, हरे रंग का सांप है क्यों, क्योंकि हमारा पोएम का नाम ही है ग्रीन स्नेक, ठीक है। इसलिए आप लोग कंफ्यूज ना हो, इसलिए मैंने पहले ही बता दिया कि ग्रीन कलर का सांप था, ठीक है। तो फर्स्ट स्टेंजा में आप लोग समझ गए होंगे कि, कि परसों सुबह की बात होती है कि हमारे जो पोइट है वो क्या देखते हैं कि एक स्टोन के अंदर में दरार के बीच में एक, अ, स्नेक है, ठीक है। उसकी आँखें चमक रही है, उसके जो दो हिस्से वाले टंग है वो दिख रहे हैं हमें, ठीक है। और वो क्या हो रहे हैं, उसका जो बेली साइड है ना, जो बेली का साइड है उसे देखकर ऐसा लग रहा है कि उसने अभी-अभी एक मेंढक खाया है और वो खाकर एकदम आराम से लेटा हुआ है। और वो बच और वो जो सांप है वो एक छोटा सा बच्चा है, उसका साइज कितना है, एकदम हमारे जो हाथ है, दो हाथ की लंबाई कितनी होगी उतनी ही है, ठीक है। और कौन से कलर का है, ग्रीन कलर का सांप है, ठीक है। फिर सेकंड स्टेंजा में देखते हैं कि क्या होता है। Okay, poor things, it's a green snake, still a baby. कहते हैं कि बेचारा, ये तो इतना छोटा सा सांप है, ये अभी भी फिलहाल क्या है, एक छोटा सा बच्चा ही तो है। और कौन से कलर का है, ग्रीन कलर का है। What harm can it do, वो बेचारा क्या हार्म कर सकता है किसी को, वो किसी को नुकसान नहीं पहुँचा सकता, ठीक है। I said my father replied, तो ये बातें जो कह रहा है कि बेचारा एक हरे रंग का सांप है, अभी तो फिलहाल ये खुद ही एक बच्चा है, वो क्या किसी को नुकसान पहुँचा सकता है। वो इतना कहता ही है, तब तक के लिए उसके फादर जो है, पोइट के जो फादर है, वो रिप्लाई करते हैं, ठीक है। वो उन्हें जवाब करते हैं, पोइट को क्या ज-, जवाब करते हैं कि a snake's a snake and mother. तो पोइट क्या ज-, अ, जो पोइट के फादर है वो क्या जब करते हैं कि वो क्या है, एक सांप है और क्या है, सांप है, ठीक है। उतने में फिर उसकी मदर, उसकी मदर फिर क्या कहती है, that's where everyone walks, कहती है कि तो क्या हुआ, वो एक सांप ही तो है और इस रास्ते पे, जिस रास्ते पे वो है उस रास्ते पे लोग क्या करते हैं, आना जाना करते हैं, ठीक है। We, we don't need trouble, kill it, ठीक है। कहते हैं, कहती है कि हमें क्या करना है, हमें ज़्यादा सोचना नहीं है, हमें परेशान नहीं होना है, सीधा क्या करो, इसे मार डालो, उसकी मदर कहती है, ठीक है। I can not, I said, फिर यहाँ पे पोइट कहते हैं कि नहीं, मुझसे नहीं होगा, मैं नहीं मार सकता, ठीक है।
Father struck him with a piece of firewood. अब फादर क्या करते हैं, उसके जो पोइट के जो फादर है वो क्या करते हैं, वो जो जो फायरवुड होते हैं ना, लकड़ी जो जलाने वाले होते हैं, उसे ही उठाकर वो क्या करते हैं, सांप को मारने के लिए वो करते हैं, उसके पीछे भागते हैं, ठीक है। Okay, cast him outside and kill him flat, ठीक है। और फाइनली क्या होता है कि उसके फादर जो है वो जो पीस ऑफ फायर वुड है उसी से लेकर क्या करते हैं, सांप के पीछे भागते हैं और फाइनली वो क्या करते हैं, उस सांप को मार डालते हैं, ठीक है। तो इतना ही हमारा ये पोएम था, बहुत ज़्यादा लंबा नहीं था, लेकिन इससे क्या समझ में आया, इससे यही समझ में आया कि हमारे जो पोइट है वो कह रहे हैं कि वो तो सांप कुछ नहीं कर रहा था, आपको हार्म तो नहीं पहुंचा रहा था, तो फिर आपने मारा क्यों, उसे मार के क्या फ़ायदा, वो तो मामूली सा एक छोटा सा बच्चा था। और इतना तो किसी के अंदर भी कॉमन सेंस होगा कि हमें देख के एक आइडिया लग जाता है कि कौन सा सांप हमें हार्म पहुंचा सकता है, कौन सा सांप पॉइजनस वाला है और कौन सा सांप हमें कुछ नहीं कर सकता है ना। तो जब कुछ नहीं कर रहा तो उसे बिना मतलब का हार्म पहुंचाकर फ़ायदा नहीं है। तो ठीक है, इसी के साथ हमारा ये पोएम कंप्लीट हुआ। आई होप आप लोगों को समझ में आया हो। कोई भी डाउट्स हो आप लोग मुझसे क्लियर कर सकते हैं। Otherwise thank you so much.